Hello friends, welcome to Sapna simple and easy cooking. आज हम बनाएंगे shakarpare. इस स्वीट डिश को shankarpali के नाम से भी जाना जाता है। बाहर से ये क्रिस्पी और अंदर से इतने सॉफ्ट बनते हैं कि मुंह में जाते ही घुल जाए। तो चलिए आज हम इसी पॉपुलर डिश को बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। इन्हें बनाने के लिए हमने यहाँ पे तीन कप मैदा लिया है। आप जब भी कभी मैदे की चीज़ बना रहे हैं तो इसे बनाने से पहले मैदे को छान लीजिए। यहाँ पे मैंने तीन कप मैदे के लिए तीन चौथाई कप शक्कर ली है। अगर आप थोड़ा ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप तीन चौथाई कप शक्कर के बजाय एक कप शक्कर लीजिए। आधा कप घी, आधा कप दूध, आप दूध की बजाय पानी भी ले सकते हैं। और फ्लेवर के लिए आधा छोटा चम्मच हरी इलायची की पाउडर लेंगे। सबसे पहले हम एक बर्तन में शक्कर डालेंगे, अब दूध डालेंगे। अब शक्कर दूध में पूरी तरह से घुल जाने तक इसे मीडियम आंच पर चार से पाँच मिनट तक मिक्स करते रहेंगे। ध्यान रहे हमें इसकी गाढ़ी चाशनी नहीं बनानी है। शक्कर पिघल जाए तब तक ही हम इसे मिक्स करेंगे। शक्कर पिघल चुकी है, अब हम गैस बंद कर देंगे। अब इस सिरप को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। अब हम इसमें इलायची की पाउडर डालकर मिक्स करेंगे। सिरप ठंडा हो रहा है तो हम शक्कर पारों के लिए आटा तैयार कर लेंगे। अब मैदे में एक चौथाई छोटा चम्मच नमक डालेंगे। अब इसमें आधा कप घी का Moyan डालेंगे। Moyan गरम है इसलिए पहले हम चम्मच से ही मिक्स करेंगे। थोड़ी देर के बाद मैदा हल्का सा ठंडा हो गया है। अब हम इसे हाथों से मसल कर मिक्स करेंगे। मैदे में Moyan का प्रमाण सही से है कि नहीं ये चेक करने के लिए आप इस तरह से इसके बॉल्स बनाकर देख सकते हैं। अगर ये आसानी से बन रहे हैं तो आप समझ जाइए कि इसमें Moyan का प्रमाण परफेक्ट है। अब ठंडा किया हुआ शक्कर और दूध का सिरप थोड़ा-थोड़ा डालकर मैदे को गूंदते जाएंगे। हमें shakarpare बनाने के लिए थोड़ा मीडियम सख्त आटा ही गूंदना होगा। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे मीडियम सख्त आटा गूंद लिया है और सिरप भी थोड़ा सा बच गया है, हम उसे बाद में इस्तेमाल करेंगे। अब इस आटे को पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक कर रखेंगे। बीस मिनट तक ढक कर रखने के बाद आप देख सकते हैं आटे ने सिरप को सोख लिया है। अब हम इसे सॉफ्ट होने तक गूंदेंगे। आटे को सॉफ्ट बनाने के लिए अब हम इसमें बचा हुआ सिरप डाल देंगे। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे पूरा सिरप इस्तेमाल किया है। अब हम इसे गूंदते जाएंगे। वैसे तो बनाने में ये डिश बहुत ही आसान है, लेकिन इसे गूंदने में थोड़ी ज़्यादा मेहनत लगती है।
अगर आपके पास फूड प्रोसेसर है तो उसमें भी आप इसे गूंद सकते हैं। अब आवश्यकता अनुसार थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर इसे गूंदते रहेंगे। शक्कर पारे के लिए गूंदा हुआ आटा चपाती या पूरी की तरह बहुत ज़्यादा स्मूथ या सॉफ्ट नहीं गूंदा जाता है। इस आटे को हमने मीडियम सख्त होने तक गूंद लिया है। हमें इसे सॉफ्ट गूंदने के लिए दो से तीन चम्मच ज़्यादा दूध लगा है। अब इसके तीन से चार हिस्से करेंगे। अगर आटे को गूंदने में ज़्यादा मेहनत लग रही है तो इसे गूंद कर सॉफ्ट बनाने का और एक तरीका है। इसके लिए एक प्लेटफॉर्म पर घी लगाएंगे। अब इसके ऊपर गूंदे हुए आटे का एक बॉल रखेंगे। अब इसे सॉफ्ट बनाने के लिए किसी हेवी चीज़ से कूट लेंगे। इस तरह से कूटने की वजह से आटा सॉफ्ट भी बनेगा और इसकी चपाती बेलते समय क्रैक्स भी नहीं आएंगे। अब आटे को और थोड़ा सा गूंद लेंगे। अब इनकी चपाती बेलने से पहले बेलन को थोड़ा सा घी लगाएंगे। अब इसकी चपाती बेलेंगे। हमें इन्हें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। कॉर्नर्स में क्रैक्स आ रहे हैं, फिर भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हम इसे काट कर हटा देंगे। शक्कर पारे के लिए चपाती बेल ली है। अब हम इसे सेम साइज में काट कर शक्कर पारों का शेप देंगे। सबसे पहले हम चपाती के चार तरफ के कॉर्नर्स हटा देंगे। चारों तरफ के कॉर्नर्स हटाने के बाद आप अपनी इच्छा अनुसार इसे डायमंड, ट्रायंगल या स्क्वायर का शेप दे सकते हैं। हमने एक चपाती को बेल कर इसे शक्कर पारों का शेप दिया है। इसी तरह से हम सारी चपातियाँ बेल कर शक्कर पारे तैयार कर लेंगे। शक्कर पारे तलने के लिए तैयार है। हमने यहाँ पे घी को मीडियम आंच पर गरम कर लिया है। इन्हें तलने के लिए घी सही से गरम है कि नहीं, ये चेक करने के लिए हम इसमें एक आटे का बॉल डालकर देखेंगे। अगर ये जला नहीं और तैरकर ऊपर आ गया तो आप समझ जाइए कि शक्कर पारे तलने के लिए घी सही से गर्म है। अब घी में शक्कर पारे डालेंगे। हम इन्हें लो मीडियम आंच पर दो से तीन मिनट के लिए एक साइड से तलेंगे। अब एक साइड से हल्के गुलाबी रंग होने के बाद ही हम इन्हें पलटेंगे। अगर हम इन्हें तुरंत ही घी में डालने के बाद पलटेंगे तो ये घी में ही फूटने लगेंगे। इसलिए हमें इन्हें घी में डालने के बाद पलटने के लिए कम से कम एक मिनट के लिए वेट करना होगा। शक्कर पारे एक साइड से हल्के गुलाबी रंग के हो गए हैं। अब हम इन्हें पलटेंगे। अब दूसरी साइड से भी लो मीडियम आंच पर दो से तीन मिनट के लिए सुनहरा रंग होने तक तलेंगे। हमने इन्हें लो मीडियम आंच पर लगभग तीन से चार मिनट के लिए दोनों तरफ से हल्का सुनहरा रंग होने तक तल लिया है।
अब हम इन्हें घी में से निकाल लेंगे और एक टिश्यू पेपर पर रखेंगे। शक्कर पारे अभी तो हल्के सुनहरे रंग के हैं, लेकिन ठंडे होने के बाद ये गहरे सुनहरे रंग के हो जाएंगे। इसी तरह से हम सारे शक्कर पारों को तल लेंगे। तल कर बाहर निकलने के बाद भी इनका कुकिंग प्रोसेस चलते ही रहता है। ये जैसे जैसे ठंडे होते जाएंगे वैसे ही ये बिस्किट की तरह और सुनहरे और क्रिस्पी भी बनते जाएंगे। पूरी तरह से ठंडे होने के बाद आप देख सकते हैं शक्कर पारे कितने सॉफ्ट बने हैं। आपको भी ये बाहर से क्रिस्पी और मुंह में डालते ही घुल जाने वाले डिलीशियस शक्कर पारों की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। आप इन्हें बनाकर देखिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.